नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ खुशबू। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। Twitter पर भारत सरकार का बड़ा एक्शन, IT नियमों को लेकर दी आखिरी चेतावनी, शर्तें लागू न होने पर हो सकती है कानूनी कार्रवाई। बंगाल में VaccineCertificate पर ममता की डर्टी पॉलिटिक्स, पीएम मोदी की फोटो हटाकर सर्टिफिकेट पर लगवाई अपनी फोटो। यूपी समेत पांच राज्यों में चुनावों को लेकर बीजेपी का महामंथन, जेपी नड्डा के राष्ट्रीय महासचिव और प्रदेश प्रभारियों के साथ बैठक। महामारी के बीच लगी मराठा आरक्षण की आग, बीड में हजारों प्रदर्शनकारियों ने बिना इजाजत निकाला मार्च, सोशल डिस्टेंसिंग की उड़ाई धज्जियां। और इमरान खान को कुर्सी जाने का डर, विपक्ष और सेना पर लगाया तख्ता पलट की साजिश का आरोप, पाक आर्मी के खिलाफ पत्रकार हामिद मीर के कड़े तेवर। पहली खबर Twitter पर। जी हां, Twitter की मनमानी पर भारत सरकार ने बड़ा एक्शन लिया है। सरकार ने नए IT नियमों को मानने के लिए Twitter को फाइनल नोटिस भेज दिया है। इस नोटिस में सरकार ने Twitter को दो टूक कहा कि वो 26 मई से सोशल मीडिया के लिए लागू की गई शर्तों का तुरंत पालन करे और अगर Twitter ने ऐसा नहीं किया तो कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इस बीच Twitter आज दिन भर भारत के बड़े नेताओं के साथ वेरिफिकेशन का खेल खेलता रहा। डॉक्टर साहब, Twitter की ऐसी हरकतें आखिर कब बंद होंगी?
देखिए, शोले फिल्म का एक अच्छा डायलॉग है, अब आया ऊँट पहाड़ के नीचे। नोटिस मिलते ही Twitter छटपटाना चालू हुआ और फौरन सवेरे से खबर चल रही थी। आपने सही कहा कि वाइस प्रेसिडेंट का उन्होंने ब्लू टिक हटा दिया, बवाल मचा तो कई सारे आरएसएस फंक्शनरीज का निकाल दिया, आरएसएस के सरसंघ चालक जी MohanBhagwat जी का भी उन्होंने, तो भाई सांप के बिल में हाथ डालोगे तो डसे ही जाओगे। नोटिस आ गया, ये कहा गया कि जो 26 तारीख को जो नोटिस दिया गया है उसको आप पालन करें, नहीं तो आपके खिलाफ कार्रवाई होगी।
जी।
अब जब ये नोटिस पाया Twitter ने, फौरन सारे ब्लू टिक वापस, फौरन वापस। सवेरे से ये घुमा रहे थे कि देखिए साल भर से वो इनएक्टिव था इसलिए हमने उसको ब्लू टिक हटा दिया। एक घंटे में सारे लोगों ने बता दिया कि भाई सैकड़ों इस तरह के वामपंथियों के और कांग्रेसियों के, लेफ्ट लिबरल कबाल के लोगों के वो अकाउंट्स अभी भी जीवित हैं, ब्लू टिक है और दो साल तीन साल से कुछ नहीं डाला है उन लोगों ने।
तो इसमें Twitter फंस गया। अब मूल सवाल क्या है? मूल सवाल बस इतना सा है कि Twitter हिंदुस्तान की राजनीति में नाक घुसेड़ रहा है। वो एक अमेरिकन कंपनी है, उसे किसी भी domestic politics, domestic event, Hindustan के इंटरनल मसले में घुसने का अधिकार नहीं दिया जा सकता। कोई विदेशी कंपनी आकर के ये नहीं बता सकती कि ये गलत है, ये सही है, ये ऑथेंटिक है, ये अनऑथेंटिक है, ये वेरीफाइड है, ये वेरीफाइड नहीं है, ये मैनिपुलेटेड है और ये सत्य है। आपको किसने जज बनने की का अधिकार दे दिया? तो ये अधिकार नहीं दिया जा सकता है। ये ठीक वैसा ही है कि हिंदुस्तान में चुनाव हो रहे हों और चीन हिंदुस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज को फंड कर रहा हो, पाकिस्तानी जो है वो पॉलिटिकल पार्टीज के प्रचार में जुट गया हो, ये अलाउ नहीं कर सकते। उसी तरीके से Twitter को भी अलाउ नहीं किया जा सकता। सरकार को नए गाइडलाइंस के साथ आना चाहिए। हर Twitter या जितने भी सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स हैं कि कौन वेरीफाइड है, कौन वेरीफाइड अकाउंट नहीं है, इसके लिए एक मापदंड सरकार तय करे, सुप्रीम कोर्ट तय करे और जिसे सबको पालन करना पड़े। कोई भी जजमेंट करने का अधिकार इस तरह के सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म को नहीं दिया जा सकता है।
जी, अगली खबर ममता की नई नौटंकी पर। बंगाल में अब कोरोना वैक्सीन के सर्टिफिकेट को लेकर सियासत शुरू हो गई है। लोगों को गुमराह करने और मोदी सरकार पर अपनी भड़ास निकालने के लिए ममता सरकार ने फैसला लिया है कि तीसरे फेज के वैक्सीनेशन में जो सर्टिफिकेट दिए जाएंगे उन पर प्रधानमंत्री मोदी की नहीं बल्कि mamata banerjee की फोटो होगी। बंगाल सरकार के इस फैसले का बीजेपी ने विरोध जताया है और कहा है कि दीदी और उनकी टीएमसी पीएम पद की गरिमा नहीं मान रही है। डॉक्टर साहब, mamata banerjee ने तो अब हद ही कर दी है।
mamata banerjee तो mamata banerjee है, अगर आप उनको फ्री छोड़ेंगे वो ये काम करते रहेगी। वो एक वायरस है हिंदुस्तान की राजनीति में, आप इस बात को समझ लीजिए। मैं लगातार इस बात को कहते आ रहा हूं। बंगाल में जो हो रहा है वो एक ऐसा प्रेसिडेंट सेट हो रहा है कि कल दूसरे राज्यों में भी अगर ये वायरस पहुंच गया, इस देश को इकट्ठा नहीं रखा जा सकेगा, इस देश में विभाजन हो जाएगा जिस हिसाब से mamata banerjee राजनीति कर रही है। अब आप देखिए कि ये तो छोटा सा मसला है कि आप चीख चीख के चिल्ला चिल्ला के कह रहे हैं कि भाई केंद्र खरीदे, केंद्र हमें मुफ्त में दे। ये सारे विपक्षी कह रहे हैं ना, सारे मुख्यमंत्री चिट्ठी लिख रहे हैं कि केंद्र ही खरीदे, केंद्र ही दे और मुफ्त में दे। अच्छा, फोटो आप लगाएंगे, मैंने सब कुछ करे मोदी, फोटो लगाएगी mamata banerjee. ये अजीबोगरीब स्थिति है। अब जब से ये खबर आई है वो सारे लोग वो दुबक के बैठ गए। जो सबसे पहले जो वामपंथी मीडिया है, जो कांग्रेसी इकोसिस्टम के जो चट्टे बट्टे हैं, इन लोगों ने बहुत बवाल मचाया था कि भाई मोदी जी की तस्वीर क्यों है, मोदी जी की तस्वीर नहीं होनी चाहिए। अब लो mamata banerjee की तस्वीर आ गई है, वही आर्गुमेंट दोगे क्या? नहीं, तो सब चुपचाप बैठ गए हैं। कुछ घटनाएं होनी चाहिए ताकि कई सारे सफेद पोशों के चेहरे के ऊपर से नकाब उतर सके। ये निष्पक्ष पत्रकार के रूप में, निष्पक्ष एनालिस्ट के रूप में जो ज्ञान बांटने का जो काम करते हैं, उनके लिए एक सबक है। गलत घोड़े पे दाव लगाओगे अपना ही मुंह काला होगा, और वही हो रहा है।
जी, अब बात जेपी नड्डा के एक्शन पर। यूपी, उत्तराखंड समेत पांच राज्यों में 2022 में होने वाले विधानसभा चुनावों को लेकर बीजेपी में महामंथन शुरू हो गया है। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने अपने घर पर पांचों राज्यों के राष्ट्रीय महासचिव और प्रदेश प्रभारी के साथ बैठक की। इस दौरान पांचों राज्यों में होने वाले चुनावों की रणनीति पर चर्चा हुई। सूत्रों के मुताबिक बैठक में असम की जीत और पुडुचेरी में सत्ता काबिज करने की तरह ही इन पांचों राज्यों में भी जीत का रोड मैप तैयार किया गया। डॉक्टर साहब, बीजेपी के लिए डगर खासकर यूपी के लिए कितनी ज्यादा आसान या मुश्किल रहने वाली है?
देखिए, यूपी पे सबका ध्यान होगा।
जी।
जिस तरह से अभी जो चुनाव हुए पांच राज्यों में, पूरा ध्यान बंगाल के ऊपर था पूरे देश का, उसी तरीके से यूपी पे सबका ध्यान होगा। पंजाब में भारतीय जनता पार्टी की स्थिति बहुत ही डमाडोल है, वहाँ पे कोई लीडर नहीं है आपके पास, वहाँ पे संगठन नहीं है। आप बी टीम अकाली दल के बन करके आप इतना दिन आपने गुजार लिया, इसलिए आपकी कोई स्टैंडिंग नहीं है। वहाँ क्या स्ट्रेटजी बनाती है, कोई चीफ मिनिस्टर का चेहरा देती है नहीं देती है, ये तो अब अलग बात है। लेकिन यूपी को लेकर के क्लैरिटी हो गई है। यूपी में जिस तरह की अफवाह का बाजार गर्म था कि वहाँ पे मुख्यमंत्री का चेहरा नहीं बताया जाएगा, योगी जी की कुर्सी जाएगी, किसी नए शख्स को पावर दिया जाएगा, संगठन में बदलाव होगा, मौर्य जी को अध्यक्ष बनाया जाएगा पार्टी का, तो बहुत सारी चीज़ें थी। लेकिन अब इसके ऊपर क्लैरिटी आ गई है कि योगी आदित्यनाथ के चेहरे पे ही भारतीय जनता पार्टी अपना दांव लगाएगी। आरएसएस की तरफ से भी ये क्लियर कह दिया गया है कि योगी के अलावा कोई दूसरा चेहरा नज़र भी नहीं आना चाहिए आसपास। तीसरी बात जो सबसे अहम है कि जो लोग ये साजिश में कि वहाँ पे अस्थिर करने के की साजिश में जुटे हुए थे, उनके बारे में भी सबको मालूम चल गया, संगठन को भी मालूम चल गया कि योगी जी से वो लोग खास करके नाराज़ थे जिनको योगी जी ने लूट खसोट करने नहीं दिया गया। जो समाजवादी और उस तरह से जिस तरह का जो माहौल यूपी में है, लूट खसोट ये वो सारा काम करने की आज़ादी, पैसा कमाने की आज़ादी नहीं मिली, तो वो योगी से नाराज़ चल रहे थे। तो उन लोगों को भी चिन्हित कर लिया गया है और आगे आने वाले दिनों में इन लोगों के टिकट भी काटा जाएगा। यही सारी चीज़ें हैं। अच्छी बात यह है कि भारतीय जनता पार्टी को ध्यान देना चाहिए बंगाल की हार से।
असम और पुदुचेरी की जीत से ज़्यादा उन्हें ध्यान देना चाहिए बंगाल की हार पे कि किन वजहों से आप बंगाल में हारे, और उस हार की वजह को समझना, जानना और वो गलती ना दोहराई जाए उससे सीख लेना, ये इस बैठक का सबसे प्रथम लक्ष्य होना चाहिए।
जी, अब खबर मराठा आरक्षण पर। कोरोना महामारी के बीच अब महाराष्ट्र की भीड़ में मराठा आरक्षण के खिलाफ तेजी से आग फैलाई जा रही है, जिसकी वजह से मराठा समुदाय के हजारों लोगों ने सड़कों पर उतरकर प्रदर्शन शुरू कर दिया। हैरानी की बात तो यह है कि स्थानीय विधायक और शिव संग्राम पार्टी के प्रमुख विनायक मेटे के नेतृत्व में भीड़ ने इकट्ठा होकर प्रदर्शन किया, लेकिन प्रशासन से लेकर सरकार तक सब आंख मूंद कर तमाशा देखते रहे। भीड़ जमकर सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ाती रही। डॉक्टर साहब, कोरोना काल में इस आरक्षण की आग को कौन भड़का रहा है?
देखिए, ये राजनीति है और प्योर राजनीति है। जब सुप्रीम कोर्ट से आदेश आ गया है, इसके ऊपर तो कुछ नहीं हो सकता।
जी।
अब राजनीति क्या है? आप इस समय जब महाराष्ट्र में कोरोना है, आप इस तरह की भीड़ लेके आते हैं और सरकार कुछ नहीं करती, मतलब सरकार की टैसिट अंडरस्टैंडिंग है। सरकार किसकी है? तो उद्धव ठाकरे की है। उद्धव ठाकरे की राजनीति क्या है? तो उद्धव ठाकरे अब तक यही सोच रहे थे कि वो मराठा कार्ड खेल के, तो जो मराठाओं का एक बड़ा चंक, बड़ा बेस वो एनसीपी के पास है। शरद पवार खुद एक मराठा लीडर है, इसलिए वो मराठा वोटर्स और ये कांग्रेस और एनसीपी की वजह से मुस्लिम वोटर्स, मराठा प्लस मुस्लिम का एक गठजोड़ बना करके अगला चुनाव या अगला वहां की राजनीति भारतीय जनता पार्टी से अलग, भारतीय जनता पार्टी को चुनौती देने के लिए वो एक बन रहा था। लेकिन मुझे तो लग रहा है कि इस बीच में कोई, जो कहते हैं ना, किसी ने दूध में किसी ने नमक डाल दी हो और दूध गया है फट, वो पूरा बर्बाद हो गया है। और वो इसलिए क्योंकि अभी शरद पवार की मीटिंग बीजेपी के साथ हो रही है। शरद पवार अमित शाह से मिलने गुजरात पहुंच जाते हैं, देवेंद्र फडणवीस की मीटिंग हो रही है और इस तरह की खबरें भी आ रही है कि पवार साहब बड़े नाराज हैं। तो मराठा चंक को अपने साथ करने की मजबूरी किस पार्टी की है? तो वहीं से ये नेतृत्व, वहीं से ये सिग्नल चल रहा है।
जी।
दरअसल इस कोरोना काल के दौरान अगर इस तरह की गतिविधि हो रही है, मतलब साफ है कोरोना जैसे जैसे खत्म होता चला जाएगा, उद्धव ठाकरे की कुर्सी उतनी ज़्यादा हिलना चालू हो जाएगी और इसीलिए ये कार्ड इस वक्त महाराष्ट्र में खेला जा रहा है।
जी, आखिरी खबर, पाकिस्तान में तख्ता पलट की सुगबुगाहट की। जल्द ही पाकिस्तान का तख्ता पलट होने वाला है और ये आशंका खुद इमरान खान ने जाहिर की है। उन्हें डर है कि विपक्षी पार्टी पाकिस्तानी सेना के साथ मिलकर उन्हें सत्ता से हटाने की साजिश कर रही है। इस बीच पाकिस्तानी मीडिया ने वहां की सेना पर जुबानी हमले शुरू कर दिए हैं और अब पाकिस्तान के पत्रकार हामिद मीर सेना के खिलाफ बगावत पर उतर आए हैं। सेना की पोल खोलने के बाद हामिद मीर को उनके चैनल ने ऑफ एयर कर दिया। डॉक्टर साहब, क्या इमरान खान का अंजाम भी वही होगा जो इनसे पहले के बहुत सारे प्रधानमंत्रियों का हुआ?
देखिए, वहां कोई टेन्योर पूरा नहीं कर पाता, ये पाकिस्तान का इतिहास है। वहां पे आर्मी रूल, फिर democratic rule, army rule, democratic rule. Pakistan ऐसा मुल्क है जहां जिसे कह सकते हैं कि कंफ्यूज्ड डेमोक्रेसी है। वहां की जनता को समझ में नहीं आता है कि आर्मी उनके लिए बेहतर है या डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट बेहतर है। अजीब मुल्क है, मुल्क तो है ही नहीं, क्या बताया जाए। दरअसल मैं बार बार इस बात को कहता हूं कि पूरी दुनिया में जितने भी देश हैं उसकी सुरक्षा के लिए एक आर्मी होती है। पाकिस्तान अकेला मुल्क है पूरी दुनिया में जिसके पास आर्मी है और उस आर्मी को चलाने के लिए एक मुल्क है। ये सारा कुछ वहां पे जो कुछ होता है वो सेना के इशारों पे ही होता है। ये इमरान खान आज रो रहे हैं कि तख्ता पलट कर दिया जाएगा, विपक्षी के साथ मिलके हमें हटाने की साजिश हो रही है। भाई, आपको तख्त पे बिठाया किसने? आपको तो तख्त पे आर्मी वालों ने ही बिठाया। मैं आपको बता दूं, बड़ा इंटरेस्टिंग चीज है वो कि पाकिस्तान में काउंटिंग कैसे होती है। चुनाव खत्म हुआ, जिस पोलिंग बूथ पे जितने वोट पड़े, वोटिंग का पीरियड खत्म हुआ, उसी पोलिंग बूथ के अंदर ही काउंटिंग हो जाती है। पांच छह घंटे के बाद सारा रिजल्ट सामने आ जाता है। पिछली बार जब चुनाव हुए थे तो यह खबर आई थी कि जैसे ही पोलिंग खत्म हुआ, हर पोलिंग बूथ के अंदर आर्मी वाले घुस गए और अपने हिसाब से, वहां तो कोई ईवीएम मशीन है नहीं, अपने हिसाब से जिसको जिताना होता है उन्होंने जिता दिया। तो इमरान खान को तो ये शिकायत नहीं करनी चाहिए। रही बात मीडिया के ऊपर पाबंदी की, तो मीडिया वहां पे बहुत सारी चीज़ें करता है जो हिंदुस्तान में नहीं होता। इसमें कोई डाउट नहीं है कि वहां पे मीडिया मीडिया जो है मुखर है, लेकिन ये दिखता है, होता नहीं है। ये जो मुखर होते हैं, जो एंकर्स, वो आईएसआई के इशारे पे ये सारा काम करते हैं। हर एंकर वहां आईएसआई से जुड़ा हुआ होता है। हिंदुस्तान में आप देखते हैं टेलीविजन चैनलों के ऊपर पाकिस्तानी एक्सपर्ट आते हैं, उनको क्लियरेंस भी आईएसआई के द्वारा दी जाती है, तब वो इंडियन चैनल पे आ सकते हैं, अदरवाइज नहीं आ सकते। और कोई भी आर्मी की लाइन से, आईएसआई के लाइन से भटकता है तो वही हश्र होता है जो हामिद मीर का हुआ है, उन्हें ऑफ एयर कर दिया जाता है। और फिलहाल पाकिस्तान के अंदर दर्जनों ऐसे एंकर्स हैं, एडिटर्स हैं जिनको ऑफ एयर किया जा चुका है।
जी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
तो खबरों का पंचनामा में आज के लिए बस इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए आप देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक करें, शेयर करें और Capital TV को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।